नमस्कार दोस्तों। दोस्तों केतु को शांत करने का एक जबरदस्त उपाय आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन ला सकता है। आपको बहुत आसान सा उपाय मैं आज बताने जा रहा हूं, जो कि बहुत बुरी स्थिति, बहुत बुरे प्रकोप, केतु के बहुत बुरे प्रकोप से भी आपको और आपके परिवार को बचा सकता है। लेकिन बहुत आसान सा उपाय, लेकिन मन और श्रद्धा आपकी पूरी होनी चाहिए। दोस्तों, जितनी आपकी एज है, अगर आपके ऊपर राहु की महादशा है या केतु की महादशा है या शनि की महादशा है, तो आपको जितनी आपकी एज है उतने सूखे गोले लेने हैं, उनको कट करना है, उनमें खांड भरनी है। और अगर केतु की दशा है तो ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतुवे नमः, इस मंत्र को कम से कम दस से पंद्रह मिनट जाप करें। जितनी आपकी एज है, दस साल है, पंद्रह साल है, बीस साल है, पच्चीस साल है, तीस साल है, चालीस साल है, उतने सूखे गोले लें, उनको कट करके ऊपर से खांड भरें और वहीं उनको अपने पास रख करके इस मंत्र का दस मिनट जाप करें, केतु के मंत्र का। शनि की महादशा है, ओम शम शनिश्चराय नमः। राहु का उपाय है तो ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहुवे नमः। जिस ग्रह की महादशा हो उसी ग्रह का आपने जाप करना है। दस से पंद्रह मिनट, कोई काउंटिंग नहीं करनी, दस से पंद्रह मिनट देने हैं। और राहु देवता को या शनि देवता को या केतु देवता को यह प्रार्थना करनी है कि हे प्रभु, मैं आपके प्रकोप से बहुत ही परेशान और बहुत ही कष्ट भोग रहा हूं, मुझे अपनी हर गलती का प्रायश्चित करना है, आपसे मैं क्षमा मांगता हूं, मुझसे जो भी गलतियां हुई उसके लिए मुझे क्षमा करें और अपना आशीर्वाद प्रदान करें। जब आप उनको देव तुल्य, भगवान तुल्य मानते हैं तो आधे से ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव इन ग्रहों के समाप्त हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही प्यारा उपाय है। और इसके साथ ही एक और उपाय आपको बताने जा रहा हूं। जब आप अपने घर में रात के समय खाना खाते हैं, सुबह घर में बनने वाली सबसे पहली रोटी देसी घी लगा करके गाय के लिए निकलवा दें। जिस घर में ये उपाय होता है उस घर में धन वृद्धि, सुख समृद्धि, वैभव वृद्धि अपने आप होती रहती है। रात के समय जब आप खाना खाते हैं, आप चार रोटियां खाते हैं, तीन रोटियां खाते हैं, अपनी रोटी का कुछ हिस्सा, कुछ भाग, उसमें से तीन हिस्से करके आप स्ट्रीट डॉग्स को, गली के कुत्तों को डालना स्टार्ट कर दें। ये दो उपाय मैंने आपको ऐसे अद्भुत उपाय बताए हैं जो आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन ले आएंगे। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर एक नए उपाय के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।